जन्म और मृत्यु दोनों ही हमारे विचार हैं। ये समझना बहुत कठिन होगा कि जन्म और मृत्यु हमारे अपने विचारों में से निर्मित होते हैं। जब कोई व्यक्ति मरता है तो अंतिम क्षणों में वह जन्म का विचार प्रक्षेपित करता है। उसके मन में एक प्रश्न उठता है, वह किस रूप में वापस आएगा? उसके जीवन के अनुभव एक रूप में संक्षिप्त हो जाते हैं, एक रूप उभरता है। यदि तुम बिना किसी विचार के मर सकते हो तो तुम्हारा जन्म नहीं होगा। तुम्हारा जन्म तुम्हारा विचार है, वह उसे बनाता है। यह बस इत्तेफाक नहीं है कि तुम जन्मे हो, कुछ भी इत्तेफाकी नहीं होता। तुमने इसका कारण बनाया है, तुम इसके लिए जिम्मेदार हो। लोग अपने मन में विभिन्न रूपों के साथ मरते हैं। वह रूप मार्गदर्शन करते हैं, फिर वह उन मार्गदर्शी रेखाओं के अनुसार एक गर्भ में प्रवेश करते हैं। जन्म उत्पन्न होता है और तुम्हें जानकर आश्चर्य होगा कि मृत्यु भी तुम्हारा ही विचार है। लोग अपने विचारों के अनुसार मरते हैं। वास्तव में गहरे मनोविज्ञान का अनुमान है कि प्रत्येक मृत्यु एक आत्महत्या है और ये अनुमान लगभग सच है। बुद्ध पुरुषों को हम इस श्रेणी में नहीं रख सकते, लेकिन बाकी सभी के बारे में ये सच है। तुम्हारी मृत्यु तुम्हारा विचार है। जीवन में जब तुम थक जाते हो तो तुम सोचने लगते हो कि बस बहुत हो गया। क्या तुमने कभी आत्महत्या के बारे में सोचा है? हम अपने आसपास संभावनाएं बनाते रहते हैं और जब वह सच होती हैं तो हम हैरान होते हैं। बस अपने विचारों को देखो और समझो कि वह तुम्हारे जीवन को कैसे बनाते हैं। एक ध्यानी अपने जीवन की संरचना खुद करता है और अपनी मृत्यु भी वो ही चुनता है और होने वाला जन्म भी। प्रकृति का उस पर वश कम हो जाता है। इसलिए अपने जीवन को एक सुंदर संरचना दो, फिर तुम एक दिन अपनी मृत्यु को भी सृजन कर पाओगे। प्रणाम।